हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में बात करेंगे the all new Mahindra Thar the rear wheel drive version की डिलीवरी अपडेट को लेके। इसमें मैं आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू समझाऊँगा कि आपकी बुकिंग अंडर टेन थाउजेंड है या नहीं, मतलब Intro-, introductory price के अंदर है या नहीं आपकी बुकिंग। सो इसके थ्रू आप चेक कर सकते हो कि आपने जो थार बुक करी है वो अंडर टेन थाउजेंड है या नहीं आपकी बुकिंग। सो सामने जो आप देख रहे हो स्कॉर्पियो एन की बुकिंग, इसमें अगर आप प्राइस की साइड देखोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है price applicable at the time of delivery, और ये बुक हुई है दिसंबर में लास्ट ईयर। सो इसमें इन, जहाँ पे ये लिखा हुआ है price applicable at the time of delivery, which means कि ये introductory price में नहीं है पर्टिकुलर स्कॉर्पियो एन। वहीं हम कंपेयर करते हैं अपनी नेक्स्ट बुकिंग से जो कि थार की है। आप इसके अमाउंट पेड पे मत जाओ, वो किसी ग्लिच की वजह से टेन थाउजेंड है, वरना booking amount twelve thousand, twenty one thousand से कम नहीं है कहीं भी। अब बात करते हैं अपनी थार की बुकिंग को लेके, जो कि रियर व्हील ड्राइव वाली the all new version which is just recently launched. So उसकी बुकिंग के साथ अगर कंपेयर करें तो जो कि ये लॉन्च हुई थी ninth of January twenty twenty three, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे इसकी बुकिंग में जिस दिन बुकिंग स्टार्ट हुई उस दिन ये वाला पर्टिकुलर बुकिंग का मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूँ। इसमें अगर आप देखोगे तो इसमें बुकिंग डेट है नाइन्थ ऑफ जनवरी और इसमें अमाउंट पेड ट्वेंटी वन थाउजेंड और जो प्राइस है, प्राइस वाला यहाँ पे मिसिंग है। सो ये, ये मैंने आ, मतलब महिंद्रा के कॉल सेंटर मतलब पर्सन ने ही बताया था कि अगर आपके में यहाँ पे लिख के आ रहा है कि price applicable at the time of delivery, which means कि आपकी introductory price में नहीं है, और अगर आपकी बुकिंग में यहाँ पे कुछ नहीं लिख के आ रहा है इन प्राइस को लेके, which means कि आपकी introductory price के अंदर है। और अगर आप चाहो तो ये चीज़ कंफर्म भी कर सकते हो। मेजरली मेरे आ, हमारे केस में हमने कंफर्म किया तो आ, उन्होंने भी यही बात बताई थी हमको। सो, अगर आपके में यहाँ कुछ नहीं आ रहा है, which means कि आपकी introductory price में है, आपकी जो स्टार्टिंग में प्राइसेस लॉन्च हुए हैं उसी में आपको कार मिलेगी जब डिलीवरी होगी। सो, इसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं कि आपकी टेन थाउजेंड के अंडर है या नहीं बुकिंग। बाकी टेंटेटिव डेट डिलीवरी की अभी बहुत कम ही लोगों की आई है, अभी आनी शुरू नहीं हुई है, बट आनी शुरू हो जाएगी। बट फिर भी आ, वो बता रहे थे कि कम से कम चार पाँच महीने का तो अभी वेटिंग पीरियड रहना ही रहना है मिनिमम। उसके बाद ही आपको अभी, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया कहीं भी डिलीवर नहीं हुई है न्यू थार। और रही बात इसको इतनी जल्दी लॉन्च करने की, सो जिमनी इन्हें पता ही था कि होने वाली है ऑटो एक्सपो में लॉन्च, तो इन्होंने इसलिए <laughs> थार फोर बाई टू का पहले ही बुकिंग स्टार्ट कर दी ताकि जिमनी की बुकिंग को थोड़ा अफेक्ट कर सके। तो बट गेम तो हर बार खेलती है महिंद्रा और इस बार भी खेला है बुकिंग्स ले ली हैं बट कब आएगी आ, कितना टाइम है अभी टेंटेटिव Deliverydate उस सब में बहुत डिले चल रही है। तो ये चीज़ है कुछ ऐसी जो इम्प्रूव करनी चाहिए इन्हें टाइम के साथ। आ, बाकी सब का कोई ऑप्शन तो है नहीं वेट करना ही पड़ेगा सबको। तो देखते हैं अब क्या इनका नेक्स्ट रिस्पॉन्स आता है। So I hope you like this video please like comment and share.